आप सब लोगों का फिर से इबर फूसे फार्माउस पे सौगत है आज हम यहाँ पे एक और जो गवर्मेंट स्खीम है जो गवर्मेंट सरकार की जो योजना है वो हम जानने की कोशिश करेंगे तारबंदी योजना 2020-22 2022 फसलों को बचाने के लिए किसान ले सकते है इस योजना का लाफ ऐसे करें आवेदर तो यहाँ पे हम लोग यह जो तारबंदी योजना जो है 2020 जो गवर्मेंट की जो स्कीम है उसके बारे में हम लोग इंडेस्ट में डिसकुस करेंगे कि यह कैसे यह योजना क्या है इसका अप्लिकेशन कैसे करना है हमरी किसान भाईयों को कितना अनुदान इसे मिल सकता है कितना बेनिफिट हो सकता है एक बात तो समझे देसी है कि हमने जैसे कहा था कि बहुत सारे गवर्मेंट के स्कीम होते है एंड हम लोग के पास वो अमर नहीं ले सकते हैं कि हमें पदा ही नहीं होता है कि पोरा थार-बंदी किया हुआ है उसकी मैंद था इसकी और से यही बेनेफिट पैसे तो हमने अलड़ी expenses कर दिये हमने investment कर दिया लगा दिया बट उसके बाद भी अगर government कोई scheme है तो वहाँ पे अगर अपन application कर सकते है जो भी होगा जब भी होगा अगर कुछ उमीद है वहाँ से कुछ मिल जाएगा जब भी आएगा तब तो हमें उसका application करना चाहिए हमें यह पता नहीं था तो हमने यह application नहीं किया तो अभी सोचा कि जैसे पता चल गया तो आप सब किसान भायों के लिए यह तारबंदी योजना जो है कि महारास्टा में भी देखोगे तो बहुत सारी जगह पे यह जो आजंगली जानवर है गिरगाए है नील गाए है है उसको हो गया या बाकी किसी भी इसको जो आपके ट्री प्लांटेशन है उन सब को डैमेज कर रहे हैं तो इसके लिए सब किसान भाई जो है आजकल तारबंदी यूजना या तारबंदी की तरफ डाइवर्ट हो रहे हैं तो उसमें से भी अगर मानों कि यह अगर कुछ हम हमें ऐसा information मिलता है कि जहां से हमारे पास ऐसा कोई scope है एंड हम अगर उससे अगर ये कुछ हम कर सकते हैं जिसे हमें गवर्मेंट अनुदान भी मिल जाएगा अगर उससे कोई गवर्मेंट के स्कीम भी है और उसके स्कीम के बारे में योजना के बारे में अगर हमें information पता चलता है और हमारी किसान भायों को उसका benefit हो सकता है अगर farm में damage हो रहा है तो हमें तारबंदी तो करना ही पड़ेगा अगर हम तारबंदी कर रहे हैं और हम उस्के concern होगा तो जो पहुत ज़रूरी है कि हमारी किसान भायों को पता होना चाइए तो हम यहां पर जानने की कोशिश करते हैं कि तारबंदी योजनाagua 2022 कि क्या है फसलों को बचाने के लिए किसान ले सकते हैसी योजना का लाब तो कौन सी किसान ले सकते है उसका minimum ап जानने के कोशिश करेंगे तो बहुत है कि आज की डेट में जैसे हमने लास्ट टैम भी कहा था कि हम लोग भी खुद वो कैसे प्रॉब्लम में पड़ गये थे तो सबको अभी यह चरूरत है तो यह एक अच्छा गवर्मेंट के तरफ से स्कीम है तो आपको यह समझना बहुत ज़रूरी है आप अगर तारबंदी करने का प्लान कर रहे हो तो यह योजना का लाफ ले लो इससे आपको कुछ बेनेफिट हो जाएगा इस वीडियो के साथ में अंध्य तक ताकि सब आपको इंफॉर्मेशन पता चल जाए कि आखरे में इसका अप्लिकेशन भी कैसे करना है एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लो जितना हो सकती होतना किसन भाईयों के साथ शेयर कर लो एंड हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लो ताकि और भी ऐसी इंफॉर्मेशन आप लोगों तक हम लेकर आएंगे तारबंदी योजना 2022 फसलों को बचान के लिए अपनी फसलों को बचाने के लिए किसान ले सकते है इस योजना का लाब इसमें हम क्या क्या देखेंगे कि तारबंदी योजना 2022 क्या है किसानों को मिलेगी 40,000 रुपे की साहिए था जानिए तारबंदी योजना 2022 से जुड़े कुछ खास बाते कि किसको अप्लिके तारबंदी योजना का हम अभिदन कर सकते हैं तो सब हम यहाँ पर यह डिसकस करने की कोशिश करेंगे और हम आपको हर चीज हर बात हम आपको explain कर लेंगे so तारबंदी योजना 2022 क्या है यह जो तारबंदी योजना रेजिशन 2022 किंद्र सरकार और राज्जय सरकार समय समय पर किसान भाईवों के हीत के लिए तरह तरह की योजनाओं को चारी करती है ऐसी एक योजना सरकार दोरा शूरू की गई है जिसका नाम है तारबंदी योजना 2022 देश के छोटे वो सिमान्त किसान को इस योजना कर लावप प्रधान किया जाएगा पाइ बैल सांड आदी से बचा सकेंगे चलिए जानते है जानते है योजनाकों से जुड़ी अन्यजानकारियों को तो ये ग Л के दरब से जosed जो हमेशा बहुता हरा सव्कीम योजना ये को आते हैं उसमें से ये भी एक योजना है और ये देश के छोटे और सिमान्त जो हमारे किसान भाई है उनके लिए ये बहुत बेनेफिट हो जाएगा इसमें ये जो किसानों की फसल को जो डैमिज करते हैं जो सुवर है काय है बैल है सांड है इन सबसे बचने के लिए ये गवर्मन की तरफ से ये योजना है किसानों को मिलेगी 40,000 रुपए की सायता जैसे कि आप सभी जानते है आवारा पशुओं का आतंग हर जगह फैला रहता है ऐसे में किसानों को यही टर रहता है कि कहीं आवारा चानवर उनके खेतों में उपचावू फसलों को नस्ट ना कर दे और कई बार तो पशुओं उनकी फसलों को तहस नैस भी कर देते है इसी समश्या को देखते हुए सरकार किसानों को उनकी खेतों में तारबंदी कराने के लिए 50% या 40,000 रुपे की आर्थिक साहियता प्रदान करती है तो जादा से जादा 50% या 40,000 तो इन दोनों मेंशे जो कम है वो आपको benefit मिलेगा अगर आपका expense से एक लाग तक वो चुका है उसका 50% 50,000 हो जाएगा बट government आपको 40,000 रुपे देगा क्योंकि जादा से जादा 40,000 रुपे तक आपको government से यस योजना से लाब मिलेगा अगर आपकी रख्म 80,000 से कम है तो 50% उसमें से आधा आधा आपको मिल जाएगा तारबंदी योजना से मिलने वाली लाबार्ती के बैंक खाते में भीजी जाएगी ये सिधा आपके बैंक खाते में आएगा जो भी इच्चुक अवेदन योजना का लाब प्राफ्ट करना चाहते है वह अपने मोबाइल के जरिये आउनलाइन माद्यम से योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अवेदन फॉर्म भर सकते है और इसका लाब प्राफ्ट कर सकते है आफ्लाइन भी है वो भी डिसकस करेंगे बड़ अभी मैक्जिमम आप देखोगे हर जगह पे यह चल रहा है कि आउनलाइन अप्लिकेशन मोबाइल से कर सकते हो लाटप से कर सकते हो तो हमारे किसान भाईयों को भी थोड़ असा टेक्नोलोजी के बारे में समझना बहुत ज है आप नॉलिज ले लो इन उसके बाद में थोड़ा सा उसमें टेक्नोलोजी को भी समझने की कोशिश करो क्योंकि वो भी हमारे किसान भाईयों के लिए बहुत ज़रूरी है चानिये तारबंदी योजना 2022 से जुड़ी बाते अब इसमें क्या 2022 से जुड़ी बाते है और ज है तो 0.5 हेक्टर मटलब हो गया कि अपना धाई एकर तो 1.25 एकर उतनी जमीन अगर खेती करने के लिए होगी तो इस योजना का लाब आप प्राप्ट कर सकते हो तो कम से कम 0.5 हेक्टर जमिन आपके पास होनी चाहिए 400 मिटर की तारबंदी करने पर ही योजना हेतू अनुदान दिया जाएगा तो जो तारबंदी है वो कम से कम 400 मिटर की तारबंदी आपको करना पड़ेगा तभी आपको अनुदान मिलेगा तारबंदी योजना के तहेत 50% अनुदान सरकार के तरफ से दिया जाएगा और 50% तो 50% अनुदान आपको गौर्मी के दर्ब से मिलेगा इन 50% आपको आपकी जेव से खुद करना पड़ेगा किसान का बैंक खाता आदारकार से लिंक होना अनिवार यह है अभी उसके वालव तो कोई option ही नहीं है देश के छोटे वो सिमान्त किसानों को योजना का लाब दिया जाएगा जो चुर्जुदेश एंड सिमान्त हमारे किसान भाई है उनके लिए इसका यह लाब दिया जाएगा तो इसमें जुड़ी बाते में जो है उसमें terms and condition या किस किसान भाई को यह मिल सकता है तो उनके पा आपका बैंक अकाउंट आधार से लिंक होना चाहिए और यह देश के छोटे और सिमान किसानों को योजना का लाब दिया जाएगा यह तारबंदी योजना 2022 है तो आवश्यक दस्तावेज क्या क्या लगेंगे तो आवेदन करने के लिए आवेद तक के पास अपना आधार क गया कि मोबाइल नमbर पास्पोर्ट सैज फोटो राशन कार्ड आधी उप्लब्द होना ज़रूरी है तो आपके बस आधार कार्ड ओट योजना का आवेधन अब जोचने को वोचन करेंगे तो योजना का आवेदन करने के लिए आप अपने नस्दीक जंटसेवा केंदर चाहे आवेदन क्रसी विभाग की आधिकारी की वेबसाइट पर भी जाकर आवेदन प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं तो इसमें आप आफलाइन भी कर सकते हो और ओनलाइन भी कर सकते हो आफलाइन आपको करना है तो आपको आपके नजदी की चंद सेवा केंदर में जाना पड़ेगा और वहां पर जाके आपको यह अप्लिकेशन करना पड़ेगा नहीं अगर करना है तो आपको क्रसी वभाग की आधिकारी वेबसाइट पर जाकर यह आवेदन प्रक्रिया पूर केंदर पर जाते हो तो उनको उन्हें आपको यह सब इंफॉमेशन देना पड़ेगा कौन-कौन से ज़रूरी दस्तावेश फॉर्म्स भरने पड़ेंगे जिसके बाद एजेंट वरा अवेदन फॉर्म में पूछी जानकारी भरी जाएगी और साथ ही आवश्यक दस्तावेश को अप्लोड किया जाएगा तो बाकी जो यह अपने उपर देखा था क्या-क्या डॉकुमेंट है लगने वाले दस्तावेश है वह सब के आधार पर जो जनसेवर केंदर का जो एजेंट है वह सब इंफॉमेशन फॉर्म में अपडेट करेंगे और कुछ इंफॉमेशन आप पर दिया उसके बाद एक रसी जो रिसिप्ट है वह आपको जो जनसेवर केंदर का एजेंट है वह दे देंगे इसके बाद कारियाले में आपकी आविदन सभी दस्तावेशों का सत्यमापन अधिकारी द्वारव पूरा किया जाएगा फिर हमने जो यह आउनलाइन आप्लि कर दिया जाएगा सब कुछ अगर सही है अपने अप्लिकेशन किया हुआ तो हमें SMS द्वारा वह इंफॉर्मिशन हमारे मोबाइल पर आ जाएगी जिसके बाद आपको योजना का लाब मिलना शुरू हो जाएगा तो इस तरह आप यह तारबंदी योजना का आवेदन कर सकत हो या नजदी की क्लाशी सेवा केमर पर जाकी भी आप अप्लिकेशन कर सकते हो और अगर आप तारबंदी करने का प्लान कर रहे हो तो आपको 40,000 तक गौवर्मेंट से बेनिफिट मिल जाएगा तो तारबंदी योजना 2022 का जितना हो सकी अगर आप किसान भाईयों को अगर तारबंदी करना है तो उसका बेनिफिट ले लो और फसलों को बचाने के लिए किसाम ले सकते हैं इस योजना का लाप अभी दन कैसे करना यह भी हमने डिसकस कर लिया है तो आपको इस वीडियो से अच्छी जानकरे मिल गई होगी और इससे आप अगर कोई तारबंदी का प्लान है तो आपको गवर्मेंट के इस योजना का बेनिफिट हो जाएगा तो आपको बेनिफिट ले लो आपको अगर कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट में आइड कर सकते हो हम उसके उपर आपको इंफॉमेशन प्रवाइड करेंगे तो धन्यवाद किसान भाई वह यह व तक्निक है फार्मिंग के लिडिल उसके लिडिल हम लोग और भी वीडियो क्रियेट करेंगे हमारे किसान भाईवों के लिए लेके आएंगे धन्यवाद